हेलो फ्रेंट्स मैं रमेश शर्मा एच्चा रियाल्टर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस दा बेल आइकन जिससे हमारी वीड करूं सेक्टर 91 महाली में यह प्रॉपटी है जो की जेल पील का सेक्टर 91 में सेक्टर है महाली का और एक और प्लस पॉइंट में इस को ठीक आपको बता देता हूं यह पार्क फेसिंग विला है आप देख सकते हैं फुली डुवल पार्क है इसके सामने एक बहुत ही हिसा पॉपार्किंग एर्या पार्किंग आजाता है फ्रेंट में विला का है यह आपका front yard और यहां से entrance होती है हमारी main entrance यह हमारा main door है विला का आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत काम किया है वुडन का और जो भी हमने wood use की है सभी teak wood है और जैसा ही आप enter करते हैं left hand side मा आपका drawing room आ जाता है आप देख सकते हैं काफी बड़ी window मिल जाती है आपको drawing room में जिससे की natural light हमेशा आपके room में रहेगी और आप देख सकते हैं fall ceiling में भी हमने काफी अच्छा wooden का का काम किया है और drawing room से बाहर निकलते ही यह आपकी lobby आ जाती है जिसे आप as a dining area भी यूज़ कर सकते हैं और एक family lounge की तरह भी इसको यूज़ कर सकते है और flooring जैसा गया आप देख रहे हैं सारा ही italian marble है और just dining area के साथ यह आपको छोटा सा store दिया हुआ है इसको आप as a store यूज़ कर सकते हैं as a पूज़ा room इसको यूज़ कर सकते हैं आप देख सकते हैं कितना खुबसूरत वक किया है इसमें चाये वो fall ceiling हो, flooring हो या wooden का काम हो और अब मैं आपको ले चलता हूँ kitchen की तरफ fully modular kitchen है kitchen में भी आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत fall ceiling की है with LED lights आप इसकी cabinets देख सकते हैं और kitchen से ही आपको access मिल जाती है backyard के लिए आप देख सकते हैं backyard भी काफी spacious है आपको एक washing area मिल जाता है backyard में कलको आप अपनी washing machine वहाँ पर fit कर सकते हैं या कोई outdoor activity वहाँ पर कर सकते हैं काफी खुबसूरत color combination है kitchen का आप देख सकते हैं और जैसे ही हम kitchen से निकलते हैं अब मैं आपको लेके जा रहा हूँ common washroom की तरफ यह हमारा common washroom है जो कि आपके bedroom से भी attach है कलको कोई guest आपके घर में आते हैं अगर आप चाहते हैं उनको separate washroom use करने के लिए तो यह separate washroom है full height इसमें tiles लगी हुई है anti skate tiles flooring पे लगी है और यह हमारा first bedroom आ जाता है आप देख सकते हैं इससे आपको front look मिल जाता है इसकी window से false link आप देख सकते हैं with LED lights यह wallpaper इसमें मिल जाता है आपको और almiras मिल जाती है और अब मैं आपको ले चलता हूँ second bedroom की तरफ जैसा आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत है बहुत ही खुबसूरती से design किया है हमने हर room हर bedroom को even flooring हो या false ceiling हो इसमें भी आपको LCD panel मिल जाता है wooden की flooring मिल जाती है आप देख सकते हैं false ceiling में भी काफी designer lights है इसमें एक आपको dressing area मिल जाता है separate और इसी के साथ आपका attach washroom इसमें भी जो flooring की मैं बात करूँ anti-skate tiles हैं और wall पे मैं बात करूँ तो full height tiles इसमें लगी हुई हैं color combination आप देखी सकते हैं बहुत ही खुबसूरती के मामले में ये घर अंदर हो या बाहर हो बहुत ही खुबसूरत है और कोशिश की है हमने इसको पूरा modern look देने की ये इसका backyard अब मैं आपको ले चलता हूँ first floor की तरफ इसमें दो bedroom आपको मिल जाते हैं ground floor पर और तीन bedroom आपको मिल जाते हैं first floor पर और एक bedroom आपको मिल जाता है second floor पर तो total six bedroom है इस गिला में आप ये देख सकते हैं जैसे हमने stairs से उपर enter किया ये छोटा सा एक lounge area मिल जाता है आपको जो staircase के साथ है चैंडीडे लगे हुए हैं इसमें और यहीं से access हो जाती है आपकी front balcony जो की first floor पर है आपको front view इससे मिल जाता है क्योंकि corner का घर है तो काफी अच्छा view मिलता है ये हमारा third bedroom आजाता है आप देख सकते हैं इसमें काफी खुबसूरत काम किया है इसमें आपको bed की back भी मिल जाती है और यहां से भी आपकी balcony की entrance मिल जाती है इस bedroom से आपको ये आपकी almira same full height almira से है और ये आपका attached washroom इसमें थोड़ा सा color combination आप देखेंगे थोड़ा सा नीचे वाले washroom से color combination थोड़ा सा change है ये just check हमने look को enhance करने के लिए थोड़ा color combination चेंज किया है तो चलिए अब मैं आपको ले चलता हूँ store की तरफ हमने first floor पर भी एक store दिया है ये आपका first floor का store है इसको आप अपनी जरूरत के हिसाब से जैसे भी चाहें इसको use कर सकते हैं और अब मैं आपको ले चलता हूँ fourth bedroom की तरफ ये है हमारा fourth bedroom देख सकते हैं फाल सिलिंग, LED लाइट्स आपकी अलमीरास विंडो विंडो से आपको ये backyard की access मिल जाती है back balcony है corner का house होने की वज़े से काफी अच्छा look आपको इसमें मिल जाता है काफी अच्छा view आपको इसमें मिल जाता है और attach washroom इस bedroom में भी और concept इसका same ही है full height tiles और जो flooring में है वो anti-skid tiles है कोशिश हमने यही की है कि हर washroom हो या bedroom हो कुछ design change करने की कुछ color change करने का ताकि एक पूरे घर में सब bedroom से आपको एक ही look ना मिले कुछ different रहे अब मैं आपको लेके जा रहा हूँ fifth bedroom की तरफ यह है हमारा fifth bedroom इसमें थोड़ा सा false link का design थोड़ा change हो जाता है यह आपकी balcony की access आ जाती है side balcony की LCD panel इसमें मिल जाता है आपको यह आपकी almiris full height almiris है almiris हमने जो भी दिये हो full height almiris है ताकि आप जात से ज़्यादा storage कर सके almiris में और यह आपका attached washroom इसमें भी आप देखेंगे color combination थोड़ा सा change हो गया है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस विला में आपको दो एंटर्स मिल जाती है यह इसकी back entrance है क्योंकि यह corner का विला है तो यहाँ से आपको access side से भी मिल जाती है तो अब मैं आपको लेके जा रहा हूँ second floor की तरफ second floor की जो entry है वो बिलकुल separate है जैसा कि मैं आपको पहले भी बताया कल को आप घर पे कोई अपना servant रखते हैं या कल को आपने अपना rent पे देना है तो बिलकुल आपकी जो इसकी entrance से second floor की बिलकुल totally अलग हो जाती है आपके विला से और यह है हमारा second floor जिसमें कि एक आपको bedroom मिल जाता है और आपका terrace area आ जाता है इसमें यह है हमारा last और sixth bedroom जो कि हम top floor पर है second floor पर और इसमें भी आपको washroom दिया गया है attached और इस room से बहार आते ही आपको मिल जाता है open terrace यह second floor है जिसमें आपको बताया था कि एक bedroom और open terrace है और आसपास का area आप देख सकते हैं fully developed area है यह तो friends कैसा लगा आपको 220 गज में बना हुआ duplex corner villa और मैं एक बार बता दूँ इसकी location sector 91 मोहाली है और इसको design किया है architect Harleen Mirk ने और इस villa के regarding अगर कोई भी information अगर आपको चाहिए इसके price के regarding इसकी location के regarding या आप इसको visit करना चाहते हैं तो नीचे दिएगे number पर आप मुझे contact कर सकते हैं और तब तक के लिए धन्यवाद हम फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ नई property के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए अपना ख्याल रखिए धन्यवाद